इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Moraz herbal natural baby soapless liquid soap अड़सठ प्रतिशत कैमोमाइल और अचलिया फूलों के अर्क पर आधारित है, जो त्वचा को गहराई से साफ करता है और उसकी रक्षा करता है। ये संवेदनशील, शुष्क, लाल या आसानी से चिड़चिड़ी त्वचा वाले शिशुओं के लिए बिल्कुल सही है। सक्रिय अवयवों में एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं, जो सूखापन और चकत्ते को शांत करेंगे, जिससे आपके बच्चे की त्वचा को नर्म और चिकनी रखने में मदद मिलेगी। ये कोमल हर्बल सामग्रियों से बना है। इस साबुन रहित साबुन का उपयोग शिशु शैम्पू के रूप में किया जा सकता है और यह नाजुक त्वचा वाले बच्चों और वयस्कों के लिए भी आदर्श है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कैमोमाइल त्वचा को मुलायम और हाइड्रेट करता है। इसके अलावा इसके सक्रिय फ्लेवोनोइड और आवश्यक तेल यौगिक हिस्टामाइन छोड़ते हैं, जो सूजन और मुक्त कणों से लड़ते हैं। दो, अचलिया शुष्क और चिड़चिड़ी त्वचा को शांत, पोषित और शांत करता है। अकलिया इष्टतम नमी के स्तर के लिए त्वचा के पीएच संतुलन को भी बहाल करता है। तीन, सौम्य क्लींजर ये सौम्य बेबी वॉश बच्चे की त्वचा को मुलायम बनाए रखने में मदद करने के लिए नाजुक त्वचा को साफ और पोषण देता है। उपयोग करने के लिए बच्चे के बालों और शरीर को गर्म पानी से गीला करें, धोएं, धीरे से झाग लगाएं और धो लें। चार, दैनिक शिशु की त्वचा की देखभाल साबुन रहित साबुन का उपयोग शिशु शैम्पू के रूप में किया जा सकता है और यह नाजुक त्वचा वाले बच्चों और वयस्कों के लिए भी आदर्श है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।